हेलो दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है और जैसी कंट्री वाइड अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई है तो वेरियस इंस्टीट्यूट्स रिक्रूटमेंट्स करना स्टार्ट कर दिए हैं। उन्हीं में से एक BPSC Lecturer Recruitment 2020 आई है अभी अगस्त में ही। तो दोस्तों हम इसके पहले ओवरव्यू के बारे में देखेंगे, then हम इसके Official Site पे जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों स्टार्टिंग डेट है इसकी 7 अगस्त 2020 और लास्ट डेट है 25 अगस्त 2020। ये आप ध्यान रखिए कि बाद में एक्सटेंड हो सकती है एज पर Official Notification guidance, लेकिन फिलहाल जो अभी है हम उसी के बारे में देख रहे हैं। फी पेमेंट लास्ट डेट है 28 अगस्त 2020 और कंप्लीट फॉर्म लास्ट डेट है 4 सितंबर 2020 और रिसिप्ट मतलब उनको प्राप्ति होना है लास्ट डेट 11 सितंबर 2020 और एडमिट कार्ड एग्जाम डेट ये बाद में बताया जाएगा। अभी कोई भी रिक्रूटमेंट में श्योरिटी नहीं है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। अब दोस्तों एप्लीकेशन फीस के बारे में है कि जनरल बीसी ईडब्ल्यूएस इनके लिए 750 है, then portal charges and SC ST के लिए 200 है और जो बिहार डोमिसाइल की फीमेल है उनके लिए 200 है। और आप पेमेंट कर सकते हैं ये नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के थ्रू। एग्जाम लोकेशन बिहार रहेगा और एज लिमिट आपकी मिनिमम 21 है और मैक्सिमम यहाँ पे कोई मेंशन नहीं है। और हम मैक्सिमम एज के लिए हम Official Notification पे जाएंगे, वहाँ पे देखेंगे क्या है मैक्सिमम एज लिमिट। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखिए कि नंबर ऑफ पोस्ट 119 है जो कि डिवाइड हो जाएगा वेरियस रिजर्वेशन में, तो हम रिजर्वेशन वाइज भी देखेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ रिजर्वेशन वाइज भी यहाँ पे पोस्ट का है, तो हम उस पर ना जाके हम Official Notification पे जाएंगे। लेकिन उससे पहले आप ध्यान दीजिएगा कि रिक्वायर्ड जो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है वो मैट्रिकुलेशन मार्कशीट है आपके एज प्रूफ के लिए, और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मार्कशीट है, सर्टिफिकेट्स है, पीडब्ल्यू रहेगा और कास्ट सर्टिफिकेट रहेगा। तो अब Official Notification पे चलिए चलते हैं। तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी जूम कर लें ताकि आप भी स्पष्ट देख पाएँ इसे। तो बिहार लोक सेवा आयोग 15 जवाहरलाल नेहरू मार्ग, ये इसका पता है, ये ऑफिशियल है। और Official Site आपको इसकी जो पीडीएफ है इसके बारे में है, ये Official Site B P S C dot B I H dot N I C dot in पे अभी आपको देखने को मिल जाएगा। तो वहाँ पे दोस्तों ये देखिए वेरियस पोस्ट्स हैं, अनारक्षित है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और पिछड़े वर्ग की महिलाएं हैं, इनके लिए कोटिवार कुल रिक्त की संख्या है, वेरियस वर्टिकल रिजर्वेशंस हैं।
तो उसके बावजूद भी जितना भी है उसमें भी 35 अलग से महिलाओं के लिए रिजर्वेशन है रिक्रूटमेंट में। तो इस हिसाब से आप इसे देख सकते हैं। लाइक अगर अनारक्षित में इक्यावन है टोटल जितने मेल रहेंगे उनमें से सोलह इक्यावन में से महिलाओं को वो सीट्स दी जाएंगी, तो इसका मतलब ऐसा हो जाएगा। और टोटल जो पोस्ट है हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि 119 ही है। दोस्तों यहाँ पे कुछ और जो V I D D O H जो और कुछ दिव्यांग कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए अलग से रिजर्वेशन है, तो उनकी भी रिजर्वेशन की संख्या कुछ ऐसी है। वेतनमान जो रहेगा, सैलरी रहेगी वो स्टार्टिंग छप्पन हजार एक सौ समथिंग रहेगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी जो शैक्षणिक योग्यता है B B Tech B S B S C engineering in electrical engineering होना चाहिए और टेक्नोलॉजी विथ फर्स्ट क्लास और इक्विवेलेंट होना चाहिए। दोस्तों अब यहाँ पे है कि इंजीनियरिंग प्रौद्योगिकी विषय के लिए डिस्टेंस मोड या ओपन यूनिवर्सिटी से प्राप्त डिग्री या डिप्लोमा मान्य नहीं होगा। लाइक अगर आप इग्नू से किए हैं या फिर आप डिस्टेंस मोड से किए हैं, रेगुलर मोड से नहीं है, तो ऐसे आपकी डिग्री या डिप्लोमा मान्य नहीं रहेगा, वैलिड नहीं रहेगा। और यहाँ पे आप इन नोटिफिकेशन पढ़िए, लेकिन उससे सबसे इंपॉर्टेंट जो है पे आपको बात ध्यान रखनी है कि अगर आप इन कोर्सेज को अभी आप रन कर रहे हैं, परस्यूइंग कर रहे हैं, तो ऐसे में आप इसे अप्लाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि 4 सितंबर 2020 के पहले आपका कोई भी कोर्स है वो कंप्लीट होना चाहिए आपके पास और डिग्री डिप्लोमा आपके हाथ में होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि आपकी कोई शैक्षणिक योग्यता है उसमें hindi इंग्लिश में कोई डिफरेंट है तो उसमें इंग्लिश वर्जन वैलिड रहेगा, मान्य रहेगा। और जैसा हमने पहले ही बात किया है कि दिनांक एक आठ मतलब एक अगस्त 2020 को जो उम्मीदवार हैं अप्लाई करने वाले, एप्लीकेंट की मिनिमम एज 21 होनी चाहिए, 21 वर्ष, और अधिकतम उम्र तय नहीं है। तो सेवानिवृत्ति की आयु 65 वर्ष है, तो मतलब आप 65 से पहले रहें और 21 से ज़्यादा रहें तो तब आप अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों इसमें कोई भी एग्जाम का ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे आप देखिएगा कि चयन किस आधार पे होगा, तो हम इसे अच्छे से बात कर लेते हैं। तो आप ये देखिए जो आपका अकादमिक रिकॉर्ड है और अनुसंधान निष्पादन है, academic record and research work, जो कि आपका वर्क है, आपका डिग्री डिप्लोमा है उनके बेस पे। और उसके अलावा दोस्तों evaluation of work knowledge and teaching skill through written exam test objective, तो यहाँ पे 40 नंबर का एक ऑब्जेक्टिव टाइप का भी होगा और वैसे कोई ज़्यादा नहीं है। और इंटरव्यू वेटेज 15 मार्क्स का रहेगा और for lecturer engaged on contract basic weightage उनको मिलेगा। तो मतलब अगर कोई पहले से संविदा पे है उनको मैक्सिमम 25 नंबर तक मिलेगा। तो चलिए हम स्टार्टिंग से बात कर लेते हैं क्रम से।
तो पहला नंबर है दोस्तों कि अगर जो आप BE BTech BS BSc engineering जो भी किए हैं अगर आप गाइस तो यहाँ पे आपको जो मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट रहता है, उसमें से आप कितने परसेंट आए, अस्सी परसेंट आए तो उसका दस परसेंट मतलब आठ नंबर आपको मिलेगा, नब्बे परसेंट आए हैं नौ नंबर मिलेगा। तो इसी तरह से आपको उसमें मैक्सिमम दस नंबर तक मिलेगा जो आप ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हैं। सेम है लाइक दिस, अगर आपने कोई पीजी किया है, एमटेक किया है, मास्टर डिग्री किया है, तो उसमें आपका उसका पाँच परसेंट मिलेगा। जितना भी आपके परसेंटेज आए हैं तो उसका आपको पाँच परसेंट मिलेगा। अगर मान लीजिए आपके अस्सी आए हैं तो उसका पचास परसेंट, तो आप समझ सकते हैं मतलब पाँच परसेंट, तो इस हिसाब से आपको उसका मिलता जाएगा, मतलब मैक्सिमम उसका पाँच नंबर मिलेगा। लाइक अगर आप हंड्रेड परसेंट इसी में देखते हैं तो इसमें दस मिल रहा है, तो इसमें पाँच मिलेगा मैक्सिमम जो आपने पीजी कोर्स किया है। अब दोस्तों अगर आपने पीएचडी किया है तो इसमें सबसे बड़ी बेनिफिशियल बात यह है कि आपको डायरेक्ट पाँच अंक मिल जाएगा। इसमें कोई भी क्राइटेरिया नहीं है, अगर आपके पास पीएचडी है तो आपको पाँच नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएगा। तो जो भी एप्लीकेंट्स हैं वो ध्यान दें कि for engineering technology stream the syllabus of graduate aptitude test engineering GATE will be applicable. तो यहाँ पे syllabus of general aptitude engineering will be applicable, जो इसका सिलेबस रहेगा तो गेट का ही रहेगा, इसी संकाय का रहेगा। इंटरव्यू पंद्रह मार्क्स का रहेगा, तो ये हमने पहले डिस्कस कर लिया है। अब इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आप देखिए, अगर आपने संविदा बेसिस पे काम किया है तो अगर आप पाँच साल तक काम किए हैं तो आपके लिए बेनिफिशियल है। अगर आप पाँच साल से ज़्यादा किए हैं तो भी आपको पच्चीस ही मैक्सिमम मार्क्स मिल सकते हैं, इस पर वेटेज मिल सकता है, पच्चीस अंक मिल सकता है। और अगर आपने एक साल किया काम किया है तो आपको पाँच मिलेगा, दो साल किया है तो दस मिलेगा, तीन साल किया है पंद्रह मिलेगा। इस हिसाब से आपको संविदा बेस पे, अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट बेस पे लेक्चरर की पोस्ट पे रहे हैं तो आपको इसका वेरियस बेनिफिट मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे है कि अगर आपने कोई लीव वर्ष में किया है तो उसको तीन सौ पैंसठ दिन माना जाएगा, सामान्य माना जाएगा, और छः माह से अधिक आपने कभी कार्यवधि की है तो उसको पूर्ण वर्ष मानकर वेटेज दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो आगे की नोटिफिकेशन है वो सारी की सारी ऐसी है जो कि किसी भी एग्जाम में आपको जनरली देखने को मिल जाती है। तो मैं आपसे आपको रिकमेंड करूंगा कि मैं ये पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहाँ पे जाके आप वहाँ पे जाके इसे अप्लाई कर सकते हैं, मतलब पढ़ सकते हैं, देन ऑफिशियल नोटिफिकेशन विजिट करके आप अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों वो सारी शुल्क के बारे में है और वो सारी डेट्स के बारे में जो हमने पहले ही इसके बारे में डिस्कस कर लिया है, तो आप इसे ध्यान से पढ़िए, गौर से पढ़िए। कोई भी अगर आपको दिक्कत जा रही है आप हमें कमेंट करिए, हम तुरंत आपका निराकरण करेंगे। तो थैंक्स।